हाउर फिक्स सैमसंग नॉट सेवन किप्स लोजिंग इंटरनेट कनेक्शन प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तो स्वागर आप सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में इंटरनेट प्रॉब्लम सॉल्फ केसी कर सकते हैं अगर आपका जो इंटरनेट कनेक्शन यहां पर बार बार जो है लोस हो जाते हैं ठीक है बार बार डिस्क कनेक होते हैं तो कैसे फिक्स कर सकते हैं इंटरनेट कनेक्शन स्टेबल नहीं है ठीक है कुछ भी प्रॉब्लम हो सकते हैं तो आप इस वीडियो को देखें मैं आपको complete solution बताऊंगा उसके मदद से आप अपने problem को fix कर पाऊगे वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें अगर आप ओनलाइन पैसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करती है तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है सिंव करको एक बार इंसर्ट यहां पर इज्ट कर लिजी और इंसर्ट कर लिजी ठीक है तो इज्ट करने के बाद दोस्तों मोबाइल रिसेट रिस्टार्ट कीजिए और उसके बाद री इंसर्ट कीजिए अपने सिम काट को तो अच्छे से आपको प्लेस करना है सिम स्लोट में अपना सिम मोट को यहाँ पर स्विच कीजिए पहले 3G को से ले कीजिए उसकी बाद 4G ठीक है 5G का नेट्रोग आपको अच्छा नहीं मिलेगा उसके बाद जाए दोस्तों एक्सेस पॉइंट नेम पे और 3DOTS में क्लिक करके reset to default setting करके आपको reset पर क्लिक कर देना और और OK कर देना है उसके बाद दोस्तों बेक करें मोबाइल को restart करें या फिर आप चेक कर सकते हैं की problem solve हो आये या नहीं हुआ है अगर problem solve हो जाता है ठीक है अगर आपको दो बारा से problem आते तो नेट्रोग को आप यहाँ पर manually या फिर & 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 &- & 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 और दोस्तों आपका software update नहीं है तो भी आपको ये problem हो सकते हैं तो software update जरू करना ठीक है software update देने से दोस्तों इस तरह के के जो problem है नहीं होगा आपकी device में तो software update जरू से किजिए सर्वर के इशु के वज़ते से भी theor लेकिन कई वर दोस्ट र मोबाइल के वज़ते तो मोबाइल पे सुल्वेशन करना पर जाते हैं तो यह सारे solution आपकी प्रॉब्लम को fix कर देगा अमेद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद है ठैंक्स फूर बाचिंग How to fix Samsung Galaxy On Max